इस बार तो जनता ने दिखा ही दिया कि वो 1970 की नहीं 21 सदी के हिंदुस्तान का हिस्सा है जहां सिर्फ भाषन सुनकर या फिर कुछ मैनिफेस्टो जानकर वोट नहीं दिये जाते इस बार पूर्ण बहुमत के साथ अपनी सरकार बनाने वाली भाजपा ने कॉंग्रेस को दूल चटा दी 2014 से जादा सांसद लाकर भी 2019 में कॉंग्रेस को करारी हार का सामना करना पड़ा और हार की जिम्मेदारी लेते हुए राहुल गांधी ने कॉंग्रेस वर्किंग कमिटी में पाटी अध्यक्षपत से स्तीफे की पेशकश के जिसे नामंजूर कर दिया गया ऐसे में राहुल गांधी का स्टेट्मेंट आया कि वे पाटी के नेताओं से नाराज हैं क्योंकि किसी ने भी हार की जिम्मेदारी नहीं उठाई इस स्टेट्मेंट के बाद तो जैसे कॉंग्रेस में इस्तीफों की बाहर ही आ गई करीब पूरे देश के कॉंग्रेस कार्य करताओं और अधिकारियों ने इस्तीफे भेज दिये हैं जिसमें कुछ वरिष्ट नेताओं के नाम भी शामिल है जैसे कॉंग्रेस महासचीब, दीपक, बाबरिया और अगर पत अधिकारियों की बात करे तो विरेंद्र राठोर, अनील चौधरी, जितेंद्र भगेल जैसे कही नाम शामिल है इसी बीच राहुल गांधी ने लिया एक बड़ा फैसला और कॉंग्रेस के 36 गड़ के लिए अपना नया प्रदेश अध्यक्ष चुन लिया है कॉंग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने दो बार रहे विधायक मोहन मरकाम को 36 गड़ प्रदेश अध्यक्ष कमीटी का अध्यक्ष बनाया है ऐसा पहली बार हुआ है जब कॉंग्रेस ने बस्तर के किसी नेता को सूबे की जिम्मेदारी सौपी है इस पेशल टेस्क से पलक गुप्ता की रिपोट नफ्तेच टीवी